My dear friends and students, welcome to Miss Anupama's channel and you're watching Miss Anupama. So my dear friends and students, आज इस वीडियो में हम लोग कुछ इंटरेस्टिंग सीखने वाले हैं और वो क्या है, आज हम लोग कैलेंडर के Reasoning सीखने वाले हैं। I guess कि बहुत से लोगों को पता भी होगा या नहीं भी पता होगा, लेकिन चलिए आज हम लोग इस वीडियो द्वारा जानते हैं कि कैलेंडर जो हमारे घर में, सबके घर में होता है, ओके, हम उसमें date, okay, month and holidays, basically holidays holidays check करने के लिए, फेस्टिवल्स चेक करने के लिए हम कैलेंडर का यूज़ करते हैं। सो ऑलमोस्ट सबके घर में कैलेंडर होता है, बट इस कैलेंडर में भी मैथ्स के ट्रिक्स होते हैं। ओके, मे बी आप लोगों को पता नहीं होगा, लेकिन आज से आप लोग कैलेंडर को एक बहुत इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट देखें, uh, देखेंगे और आप इससे हम लोग मैथ्स भी सीख सकते हैं। ओके, तो आज मैं आप सभी को तीन रीजंस या तीन Reasoning ऑफ कैलेंडर्स आज बताने वाली हूँ। सो, मेरे पास बड़ा सा कैलेंडर नहीं था, है लेकिन वो मराठी में है और मैंने इंग्लिश का छोटा सा कैलेंडर लिया है आप सभी को बताने के लिए। ओके, सो आप कौन सा भी कैलेंडर लीजिए, कौन सा भी मंथ ले लीजिए। Now for example मैंने नवंबर 2020 का कैलेंडर लिया है। ओके, तो इसमें पहला रीज़न क्या है, सो आप कौन से भी दो नंबर लीजिए। Okay, so any two numbers from the calendar. Okay, so for example अभी मैंने वन और नाइन लिया है। सो वन एंड नाइन, इसकी टोटल क्या होती है, टेन। ओके, क्रॉस में लेना है और यहाँ पर एट प्लस टू, ओके, इन दोनों का प्लस सेम आता है। Eight plus two is ten and one plus nine is ten. Calendar reasoning हो गया। Any two numbers cross, okay, not straight one below the other but cross. One plus nine is ten and eight plus two is also ten. Same way आप कौन सा भी नंबर ले लीजिए, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर ले लीजिए, okay, twenty plus twenty eight is forty eight. Okay, forty eight. Same way यहाँ पर भी देखिए, twenty seven plus twenty one is also forty eight. Okay, forty eight. समझ में आया? यहाँ पर ये भी फोर्टी एट हो गया। Got it? कौन से भी दो नंबर लीजिए और add the two numbers, you will get the same answer. This is the first reason. Now the second reason is take any three numbers, okay, Likewise here 3, 11 and 19. 19 plus 3 कितना होगा? 19 plus 3 is 22. Okay, so 22 का हाफ, 22 का हाफ कितना होता है? 22 का हाफ होता है 11. ओके, सो यहाँ पर 11. सो ये ऊपर वाला नंबर 3 और इसको ऐड करने पर हमें जो सेंटर का नंबर है वो दोनों का हाफ होता है। Okay, similarly you take any number. Okay, for example यहाँ पर लेते हैं हम लोग। So 5 plus 21, 5 plus 21 is 20, 5 plus 21 is 26. So 26 का हाफ, 26 का हाफ होता है 13. So here is 13. आप ऐसे किसी भी मंथ का कैलेंडर, अ, लीजिए और उसको आप ये कीजिए, the answer will be the same. Okay, okay, यहाँ पर आप any 4 number you take ना। फॉर एग्जांपल मैंने 2, 10, 18 और 26 लिया है। ओके, 2, 10, 18 एंड 26. सो बाहर के दो भी नंबर आपको ऐड करना है। 26 plus 2 is 28, 26 plus 2 is 28 और ये दोनों की एडिशन और ये दोनों की एडिशन सेम होती है। 10 plus 18 is also 28. Okay, 26 plus 2 is 28. Same way 10 plus 18 is also 28. Similarly आप कौन सा भी मंथ का कैलेंडर लीजिए और आप ऐसे कैलकुलेट कीजिए, so you will get the same answers. Okay, so these are the facts of calendar. And, um, I request all the parents कि आप इस तरीके से कैलेंडर से भी, यूज्ड कैलेंडर सबके पास तो लास्ट ईयर का प्रीवियस ईयर का तो कैलेंडर होगा, सो आप लेके आपके, uh, बच्चों की जो मैथ्स है, मैथ्स की जो एबिलिटी है वो आप उनकी इन्हांस कर सकते हैं, मैथ्स की प्रैक्टिस हो सकती है। ओके, यहाँ पर आपको addition, addition of 2 numbers, addition of, uh, 4 numbers and multiplication, दो भी चीज़ें आप बच्चों को बहुत आसानी से with the help of calendar आप सिखा सकते हैं। सो इंटरेस्टिंग लगा ना ये वीडियो और ये facts. So my dear friends and students, thank you for watching this video and please do like, share, subscribe my channel and be happy and keep learning and keep watching Miss Anupama's channel. Bye for now.